एक नेता की विदाई के साथ ही राजनीति में एक युग का अंत हो जाता है और दूसरे युग की शुरुआत हो जाती है। नेता का युग कभी कभी आधी शताब्दी तक भी चलता है तो कभी 5 साल भी नहीं टिकता है। जो राजनेता समय की चाल और जनता की नब्ज पकड़ लेता है उसकी पारी बिना गॉडफादर के भी लंबी चलती है, और जो नेता इनको समय रहते नहीं समझ पाता है उसकी पारी का निकट ही अंत हो जाता है। राजस्थान की राजनीति में भी बीते 2 साल से ऐसा ही कुछ हुआ है। बीते 25 साल से जो राजनेता राजस्थान की राजनीति पर राज कर रहे थे उनका युग समाप्त हो गया है और नए नेताओं के आगमन से नए युग का सूत्रपात हुआ है। यूं तो अशोक गहलोत की राजनीतिक पारी 1975 में ही आरंभ हो गई थी, लेकिन जब 1998 में राजस्थान के मुख्यमंत्री बने तब से उनका युग बोला जाता है। इसी तरह से गहलोत के आसपास ही राजनीति शुरू करने वाली वसुंधरा राजे का युग भी 21 साल पहले शुरू हुआ था, जब वो राजस्थान की मुख्यमंत्री बनी। ये दोनों ही नेता मिलाकर लगातार 25 साल तक राजस्थान की राजनीति पर हावी रहे हैं, लेकिन दिसंबर 2023 वो समय था जब दोनों ही नेताओं की राजनीति का अंत हो गया, यानी दोनों ही नेताओं की राजनीति का युग समाप्त हो गया है। हालांकि दोनों ही राजनेताओं ने अपने आखिरी समय में दो नए नेताओं से कड़े संघर्ष का सामना किया है, किंतु दुर्भाग्य की बात यह है कि गहलोत वसुंधरा के सियासी युग की समाप्ति पर नए नेताओं का राजनीतिक युग शुरू नहीं हुआ है, जो 25 साल के अवैध गठबंधन को तोड़ने में कामयाब रहे थे। भाजपा के सतीश पूनिया और कांग्रेस के सचिन पायलट दोनों ही गहलोत वसुंधरा के युग को समाप्त करने के सबसे बड़े कारक रहे हैं। आज सतीश पूनिया और सचिन पायलट अपने अपने दल के लिए दूसरे राज्यों में सत्ता दिलाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अपने ही राज्य में उनको कोई जिम्मेदारी नहीं मिली हुई है। सत्ता में रहते भी सत्ता से संघर्ष करने वाले सचिन पायलट को इसलिए सत्ता नहीं मिली क्योंकि गहलोत के कारण कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई। तो आज की सत्ताधारी पार्टी भाजपा में सतीश पूनिया का युग इसलिए आरंभ नहीं हुआ है क्योंकि विपक्ष में बैठने की आदी हो चुकी आमेर की जनता ने उनको हरा दिया। सचिन पायलट भले ही टोंक से लगातार दूसरी बार विधायक चुने गए हों, लेकिन सत्ता भाजपा के पास होने के कारण उनके पास भी कुछ नहीं है। पायलट को कांग्रेस ने जहां राष्ट्रीय महासचिव और छत्तीसगढ़ का प्रभारी बना रखा है, तो देश में जहां भी चुनाव होते हैं वहां पायलट को स्टार प्रचारक बनाकर भेजा जाता है। कांग्रेस में बड़े कहे जाने वाले गांधी परिवार के करीबी नेताओं को छोड़ दिया जाए तो सचिन पायलट ही एकमात्र ऐसे नेता हैं जिनको पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर हर प्रदेश में स्टार प्रचारक बनाती है। कारण यह है कि पायलट की हिंदी और इंग्लिश पर मजबूत पकड़ है, दिखने में आकर्षक हैं, युवाओं को लुभाते हैं, दमदार तरीके से शालीन भाषा में स्पष्ट शब्दों में जनता के सामने अपनी बात रखते हैं, किसी नेता पर व्यक्तिगत हमला करने से बचते हैं। जिस तरह से राजस्थान के हर कोने में पायलट को चाहने वालों की भीड़ मिल जाएगी, ठीक वैसे ही देश के हर कोने में उनके समर्थकों की एक लंबी कतार है। इसलिए कांग्रेस को मजबूरन सचिन पायलट को हर राज्य में स्टार प्रचारक बनाकर भेजना पड़ता है। अशोक गहलोत की टीम द्वारा पायलट को एक जाति का नेता बनाने का भरकस प्रयास किया गया, लेकिन अपनी प्रतिभा के दम पर उन्होंने गहलोत के मंसूबों को पूरा नहीं होने दिया। अपना हक मांगने के लिए गहलोत के खिलाफ संग्राम छेड़ने पर पार्टी में ही उनको गद्दार तक बनाने का प्रयास किया गया, लेकिन पायलट इस अग्नि परीक्षा में भी पास हो गए। उसके बाद राजस्थान की जनता ने दिसंबर 2023 में अशोक गहलोत को सत्ता से बाहर फेंक कर घर बिठा दिया, तो सचिन पायलट के दम पर 70 सीटों तक कांग्रेस पहुंची। पायलट को पुरस्कृत कर राष्ट्रीय स्तर पर महासचिव बना दिया गया और छत्तीसगढ़ की जिम्मेदारी दे दी गई।
उम्र के आखिरी पड़ाव पर खड़े गहलोत ने अपने आखिरी कार्यकाल में गांधी परिवार से ही गद्दारी करके अपनी राजनीति का अंत कर लिया, तो अपनी मेहनत, ईमानदारी, जुनून और पार्टी के प्रति वफादारी दिखाते हुए सचिन पायलट अपने युग के शुरू होने की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। ठीक ऐसे ही 2018 में वसुंधरा राजे के कारण भाजपा सत्ता से बाहर हुई तो पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष की तलाश तेज हुई, जो सतीश पूनिया पर जाकर पूरी हुई। करीब 3.25 साल तक अध्यक्ष रहते सतीश पूनिया ने जो आयाम स्थापित किए वो आज भी इतने बड़े बने हुए हैं कि दो अध्यक्ष बदलने के बाद भी उनके आसपास नहीं पहुंच पा रहे हैं। पार्टी में जिस रिफॉर्म की सख्त जरूरत थी वो सतीश पूनिया ने दिन रात एक करके किए। जो भाजपा कभी वसुंधरा राजे की मोहताज बन गई थी, उसको मजबूत संगठन बनाने का काम सतीश पूनिया ने किया। दिसंबर 2023 तक भी वसुंधरा को लगता था कि उनके बिना तो सत्ता पाई ही नहीं जा सकती है। जिस मजबूत इमारत की नींव सतीश पूनिया ने अपने कार्यकाल में भरी, उसी पर नरेंद्र मोदी ने चुनाव प्रचार के दौरान पूर्ण बहुमत का भवन खड़ा कर दिया। हालांकि इसके बाद मोदी ने राजस्थान में इतना कमजोर नेतृत्व थोप दिया कि जनता 9 महीने में ही भाजपा को वोट देना अपनी गलती मानने लगी है। गहलोत की गंदी राजनीति और वसुंधरा की तानाशाही से मुक्ति पाने को तरस रही जनता को मोदी ने अयोग्य नेता सौंपकर अन्याय की पराकाष्ठा कर डाली है। हार में न जीत में किंचित भी भयभीत में वाली अटल बिहारी वाजपेयी की पंक्तियों को चरितार्थ करते हुए सतीश पूनिया ने आमेर की हार से तुरंत उभरते हुए लोकसभा चुनाव में हरियाणा की जिम्मेदारी संभाल ली। वहां पर भाजपा 10 से 0 सीटों पर जा रही थी, लेकिन सतीश पूनिया ने अपने कौशल से 5 सीटें दिला दी। इसके बाद पार्टी ने उनका प्रमोशन कर हरियाणा का नियमित प्रभारी बना दिया। आजकल सतीश पूनिया हरियाणा में भाजपा की सत्ता रिपीट कराने का सबसे जोखिम भरा खेल खेल रहे हैं। हालांकि सत्ता की एंटी इनकम्बेंसी और मनोहर लाल खट्टर के नेतृत्व में भाजपा का एक तरफा जाट विरोधी पार्टी ही हालत खस्ता करता है, लेकिन सतीश पूनिया ने इस बेहद असामान्य चुनौती को अपने हाथ में ले रखा है। यहाँ पर यदि सतीश पूनिया कामयाब हो जाते हैं तो आने वाले दिनों में पार्टी में उनका कद इतना ऊंचा बढ़ जाएगा कि राज्य में विदा हो चुके गुलाबचंद कटारिया और माथुर को साइड लाइन कर बैठी वसुंधरा राजे के रिक्त हुए स्थान को भरने वाला नेता मिल जाएगा। इसलिए ये कहना कतई ही गलत नहीं होगा कि राजस्थान की राजनीति से अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे के निपट जाने के कारण सचिन पायलट कांग्रेस की ओर से तो सतीश पूनिया भाजपा में आने वाले समय के सुपरस्टार हैं, जिनका सियासी युग शुरू होने का उनके समर्थक इंतजार कर रहे हैं। देखने वाली बात यह होगी कि इसमें से पहले किस नेता का राजनीतिक युग शुरू होता है।